नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GS EVERYDAY में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो अभी जो ट्विटर कैंपेन चल रहा है और साथ ही साथ है उसमें बहुत सारे students गलती भी कर रहे हैं जो कि स्पेलिंग मिस्टेक्स डाल रहे हैं, मैं उसको बताऊंगा। साथ ही साथ है सो ये आरआरबी की तरफ से जो Clarifications आई है, जो खुद से उन्होंने ऐसे एफ एन क्यूब बना करके भेजा है, मैं उसको बता देता हूँ। और साथ ही साथ इसका कंपेयर हम लोग 2019 में आए जो नोटिफिकेशन है उससे करेंगे और साथ ही साथ जो, अ, ए एल पी टेक्नीशियन का जो वैकेंसी आया था, आया था उससे भी करेंगे और फिर बताएंगे कि हाँ क्या डिफरेंसेस है या क्या नहीं है और आयोग ऐसा क्यों कर रही है उस पर भी विचार करेंगे। तो अंत तक बने रहेंगे चैनल दोस्त, चैनल पर दोस्तों। और अगर आप पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, इसमें बताया गया पहला क्वेश्चन है कि candidates express concern over the level wise and post wise result पर। इसके रिगार्डिंग डिक्लेरेशन इस तरीके से दिया है कि कैंडिडेट्स, अ, दिया है कि shortlisting of the candidates for the second computer based, uh, test has already been given elaborated in para 13 में आपका दिया गया हुआ है 2019 के जो पब्लिश है उसमें। और साथ ही साथ ऐसे उसमें एडवर्टाइजमेंट में यह भी बताया गया है कि ग्रेजुएट्स और 6 ऑफ this, uh, for under graduate, 6 go post है जो कि अंडर ग्रेजुएट का है, बाद बाकी है 13 पोस्ट है सो आपका ग्रेजुएट लेवल है। और seven P C, seven C P C के अकॉर्डिंग जो है सो आपका इसमें लेवल वाइज किया गया है, 2 3 4 5 6 में किया गया है। और इसके रिगार्डिंग जो है सो Clarification 13.6 में दिया गया है कि every candidate was free to opt for all any of this 13 categories. मतलब है सो कोई भी, जैसे अगर ग्रेजुएट लेवल students वो 13 का 13 ही दे सकता है और साथ ही साथ इधर का जो पोस्ट है वो भी दे सकता है, और जो इंटर लेवल है अपने इंटरमीडिएट लेवल के आधार पर दे सकता है। तो एक तो ये हो गया Clarification। दूसरा है कि concern has been express that the railway है board had in the in exam notification mention that, मतलब 20 गुना रिजल्ट दिया जाएगा सी बी टी 2 के लिए, लेकिन यहाँ पर तो आपने है सो मात्र है सो एक कैंडिडेट्स जो है सो 10-10 पोस्ट के लिए, 12-12 पोस्ट के लिए, 13-13 पोस्ट के लिए क्वालिफाई है। तो, अ, आरआरबी की तरफ से Clarification ये आया है कि तेरह दशमलव जो दो दो पारा है उस नोटिफिकेशन में दिया गया हुआ है कि सेकेंड सीबीटी जो examination होगा वो सेपरेट होगा हर एक ग्रुप के लिए। ठीक है, हम इसको भी आपको दिखाएंगे कहाँ क्या दिया हुआ है सो। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या हो गया है कि ऐसा Clarifications हुआ है। और ये इनका कहना स्पष्ट है कि हमने कहीं से नहीं कहा है कि सेकेंड बेस्ट, अ, examination के लिए है सो हम सात, अ, मतलब 20 गुना रिजल्ट देंगे चाहे ऐसा कुछ भी, जबकि मैं दिखा दूंगा कि किस तरीके से दिया गया है। ठीक है, पारा 13 में दिया हुआ है कि 13.6 में since the standard of difficulty level for each group of the post will be different graduate and under graduate. ठीक है, और यहाँ पर जो एक्चुअली में है क्या, इन्होंने तो एग्ज़ाम दिया है एक तरीके से, फिर आगे है सो बोल रहे हैं अलग अलग एग्जामिनेशन होगा। पहले तो Clarification इसके रिगार्डिंग भी है कि हाँ देखिए सात सात लाख कैंडिडेट्स शॉर्ट लिस्ट किया जाना था, स्टूडेंट का क्वेश्चन है, तो इन्होंने बोला है कि हमने कहीं पर भी ऐसा मेरिट मेंशन नहीं किया है कि सात लाख रोल नंबर, जबकि आपने सात लाख रोल नंबर का दे दिया है, ठीक है। और वो स्पष्ट रूप से कहते कि हाँ हमने ऐसा कहीं से नहीं कहा था कि सात लाख है so distinct candidates will be shortlisted, ऐसा कहीं से नहीं लिखा है। और सात लाख रोल नंबर दिए हैं हम, क्या कीजिएगा, यही कहना है इसका RRB का। फिर आगे है कि RRB have shortlisted candidates four to five times mail maximum, जबकि ट्वेंटी टाइम्स देना था। तो बोल रहा है कि इसका Clarification आया है, shortlisting has been done level wise post wise, ठीक है। Rate of twenty times notified vacancies as elaborated in para thirty notifications, the list contains about seven lakh roll numbers which is twenty times. सीधा बोल रहा है कि देख रहे हैं आप सेवन लाख क्या रोल नंबर का रिजल्ट दिया गया है इस जो वैकेंसी है इसके अकॉर्डिंग, ना कि बीस गुने कैंडिडेट्स का इन्होंने दिया है, ये तो स्पष्ट बोल रहा है। Ten candidates use to fight one post, और वही वाली बात है जो मैंने आपको पहले बताया था। तो इसमें स्पष्ट दिया है कि पैंतीस हज़ार जो वैकेंसी है इसके आधार पर क्या किया गया है कि कैंडिडेट्स का अपॉइंटमेंट है सो जो हम जैसे भी ले रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपॉइंटमेंट एक ही पोस्ट पे होगा, पता नहीं ये क्या करेंगे नहीं करेंगे। और no post will be vacant, देखिए ये कुछ भी नहीं है, ये बेवकूफ़ बनाने का तरीका है, ऐसा कुछ भी नहीं कि पोस्ट वैकेंट नहीं रहेगा। आप बताइए कि अब तो चार एग्जाम हो गए, फोर एग्जाम्स हो गए, अब इस फोर एग्जाम्स एक स्टूडेंट देगा, आप बताइए चारों एग्जाम तो क्या चारों का है सो अलग अलग कट ऑफ नहीं बनेगा? आज अभी जो है सो आप है सो कैटेगरीज वाइज और कह रहे हैं कि हम पोस्ट वाइज लेवल वाइज अथी कर रहे हैं, बाय the way सो आप क्वालिफाई कर रहे हैं, क्या उस समय नहीं करेंगे? ये एकदम झूठा एकदम चूतिया बनाया जा रहा है कि वैकेंट नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट पोस्ट वैकेंट रखने के लिए ऐसा किया जा रहा है, ठीक है। आप इस बात के एकदम गौर करेंगे दोस्तों, आप यही मत समझिए कि ये सिर्फ है सो ये NTPC वाले students है और आपके साथ नहीं होगा, चाहे आप एसएससी की तैयारी करते हो या फिर किसी भी एग्जाम्स की, चाहे नहीं ग्रुप डी का कहीं नहीं, आगे भी ऐसा खेल देखने को मिलेगा। ये महाप्रयोग हो रहा है, मैं बताऊंगा कैसे महाप्रयोग हो रहा है। तो ये वैकेंसी रिमेन बोल रहा है कि वैकेंट नहीं रहेगी, भाई आप है सो दोगे नहीं, क्या बोलते हैं आप वेटिंग लिस्ट जारी करोगे नहीं, फिर कैसे नहीं रहेगी? तो चार एग्जाम को ये स्टूडेंट देगा, मन होगा कि हम चलिए हम पहला नंबर पे हम सेलेक्ट हुए, हम नहीं करेंगे, हम हमको मन है तीसरा नंबर वाला पोस्ट हमको पसंद है, हम तीसरा करेंगे, उस समय क्या करेगा? तो इसलिए चार एग्जाम होगा और चार तरह का है सो कट ऑफ जारी करेगा बाद में, देखिएगा उसमें बेवकूफ़ बनाएगा। तो एक स्टूडेंट कितना कहाँ ज्वाइन करेगा, किसी एक लेवल में ज्वाइन करेगा, किसी एक पोस्ट पे ज्वाइन करेगा, करेगा ना। तो फिर तीन पोस्ट को तीन सीट पे तो क्वालिफाई कर जाएगा, नो डाउट वहाँ पर चार चार सीट पे क्वालिफाई करेगा तो तीन सीट तो खाली छोड़ देगा ना। तो देखिए एक बार चार चार सीट है तो तीन तीन सीट है तो यहाँ पर खाली रह जाएगा और इस तरीके से है सो टोटल वैकेंसी जो है देखिएगा इसमें से बचा लेगा। फिर आगे देखिए क्या है, some candidates have been declared qualified for more than one level. तो ये बात तो सही है कि इसका कहना है कि हाँ हाँ ग्रेजुएट लेवल भी स्टूडेंट है, इसमें इंटरमीडिएट लेवल भी स्टूडेंट है, तो जो ग्रेजुएट अंडर ग्रेजुएट लेवल जो स्टूडेंट है मान लीजिए उसका कटऑफ ज़्यादा गया है और ग्रेजुएट लेवल पर कम गया है, कम नहीं गया है, ग्रेजुएट लेवल जो स्टूडेंट है वो सारे पोस्ट पे क्वालिफाई किए हैं, चूँकि इसलिए कि उनके पास है सो क्वालिफिकेशन ज़्यादा है, इसलिए वो तेरह पोस्ट उधर हो गया और इधर जो पाँच छः पोस्ट हो गया उस लेवल पे क्वालिफाई करेंगे और उसको डिवार नहीं किया जा सकता है, इसका कहना ये है। ठीक है, आगे है कटअप बहुत हाई क्यों चला गया, तीनों ने कहा कि ठीक है नॉर्मलाइजेशन के तरीके पता नहीं किस नॉर्मलाइजेशन के तरीके से करते हैं, और इसमें दस हज़ार पाँच सौ वैकेंसी थी इंटरमीडिएट लेवल वाला में, और एग्ज़ाम जो हम अब बता रहे हैं कि एग्ज़ाम है सो हम इन टेन प्लस टू लेवल का लिए हैं, ठीक है, और सबके लिए कॉमन एग्जाम लिए हैं। अरे बेवकूफ़ बना रहे हैं आप, जब एग्ज़ाम लिए हैं टेन प्लस टू लेवल का, ठीक है, और वैकेंसी इतनी थी, तो भाई इसमें से इस वैकेंसी को क्यों कंसिडर किया आप? पाँच सौ मतलब हज़ार वैकेंसी को कंसिडर करके बनाते ना, हज़ार पोस्ट को कंसिडर करते हैं और उसके अकॉर्डिंग है सो मतलब बीस गुना करके है सो रिजल्ट देते दस हज़ार पाँच सौ। एक्चुअल में देखा जाए तो दस हज़ार पाँच सौ का ही बीस गुना करके रिजल्ट दिए हैं ना, एक तरीके से देखा जाए तो। तभी तो जाकर के लगभग जो स्टूडेंट इसमें जो सिलेक्टेड है लगभग वही तीन लाख के आसपास में स्टूडेंट टोटल सेलेक्ट हुए हैं, बाद बाकी है सो चार लाख डिसलेक्ट हो चुके हैं। तो फिर आगे जो है कि आगे क्वेश्चन है, graduate candidates are getting undue advantage जो भी है टेन प्लस टू लेवल में, ठीक है। इसके तरफ से इंटीग्रे क्या आया है कि the integration of recruitments for graduate and under graduate students, ठीक है, have been done to save time and energy. मतलब चूतिया बना रहा है, टाइम एंड एनर्जी सेव कर रहा है, अपना, अपना सेव कर रहा है, लेकिन स्टूडेंट का भविष्य खा रहा है ये, समझे। इसमें और कुछ भी नहीं है, यही है ये क्लेरिफिकेशन जो बेवकूफ़ बनाने के लिए दिया गया है, कुछ भी नहीं है। और मैं इसमें बता देना चाहता हूँ आपको कि यहाँ पर जो बोल रहे हैं कि हम लिए हैं एग्जामिनेशंस लिए हैं, टेन प्लस टू लेवल का क्वेश्चन बनाए थे पहले, ये ऐसा कुछ भी एडवर्टाइजमेंट में वर्णित नहीं है, मैं आपको दिखा दूंगा अभी जस्ट। भाई जब आपने कॉमन एग्जामिनेशन लिया है, ठीक है, कॉमन एग्जामिनेशन लिया है, अभी एक कॉमन लिया एग्जामिनेशन लिया है, तो भाई कटअप भी तो कॉमन होना चाहिए ना, कटअप भी कॉमन बनाओ और क्या। खैर चलिए इस पे हम बाद में विचार करते हैं, लेकिन चलिए पहले हम आपको नोटिफिकेशंस पे ले चलते हैं, वो दोनों नोटिफिकेशन पे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने है सो ये जो ए एल पी टेक्नीशियन का जो आपका जो वैकेंसी आई थी उसकी मैंने पीडीएफ निकाल रखी है, और यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर पारा नंबर एट में दिया गया हुआ है, जो चीज़ आपको सेम चीज़ वहाँ भी देखने को मिलेगा। यहाँ देखिए, यहाँ स्पष्ट रूप से दिया गया हुआ है इसमें पारा में कि after Candidate submit their options for specific R R Bs, ठीक है, रेलवे पोस्ट, ठीक है। R bar R R B wise short listing for candidates for second stage C B T and shall be done the at the rate of fifteen times, पंद्रह गुना है से स्टूडेंट का सिलेक्शन किया जाएगा। May increase और decrease as per the requirement of railway administration update, और इस वैकेंसी को आगे अपडेट किया जाएगा। इसमें फिर स्पष्ट लिखा गया है कि the shortlisting of second stage C B T will be based on merit of the candidates in the first stage C B T. The R R B wise shortlisted candidates for the second C, uh, stage C B T shall be advised, uh, advised through the websites फलाना फलाना चिलाना चिलाना, इसमें इतना ही बात लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए ये तो इसका रहा एग्जाम का जो प्रक्रिया है, दिया गया है नोटिफिकेशन में। अब मैं आपको है सो NTPC पर ले चलता हूँ। देखिए दोस्तों, अब हम लोग है सो ये अभी NTPC का जो नोटिफिकेशन है उस पर आ चुके हैं, आरआरबी अजमेर का है NTPC नोटिफिकेशन। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको जो दिखाना चाह रहा था ये, हाँ यहाँ देखिए दोस्तों, ये दिया हुआ है। यहाँ देखिए ये पारा नंबर सिक्स में देखिए आप यहाँ पर पहले तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ दिया हुआ है स्पष्ट जो एल पी में था सेम उसी टाइप से है कि RRB by shortlisting of the candidates for the second stage CBT shall be done at the rate of twenty times of the vacancies दिया हुआ है। ये वैकेंसी देख रहे हैं, स्पष्ट लिखा हुआ है twenty times the vacancies may increase और decrease as per the requirement of the railway administration फलाना फलाना। The shortlisting of second stage है so CBT will based on merit फलाना चलाना, यही सब दिया हुआ है। और यही है कि टाइपिंग का टाइम जो आएगा उस समय है सो आठ गुना ये सिलेक्ट करेंगे। अब बताइए दोस्तों, इसमें कहाँ से अंतर दिख रहा है कि हाँ कि वहाँ पर है सो ये पोस्ट वाइज देंगे, अभी पोस्ट वाइज रिजल्ट दे रहे हैं जो कि फाइनल में होना चाहिए था। और फिर आगे जो ये बहुत है सो पारा नंबर थर्टीन और फोर्टीन है सो रट रहे हैं। चलिए थर्टीन फोर्टीन में हम हैं, थर्टीन ये रहा थर्टीन, थर्टीन में दिया गया हुआ है कि ओनली सिंगल ऑनलाइन एप्लीकेशन फलाना चिलाना लिया जाएगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि the recruitment process shall involve first stage computer based CBT और सेकेंड स्टेज होगा और स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। उसके बाद selection is made strictly as per the merit फलाना चिलाना, यही सब दिया हुआ है, इसमें कुछ खास नहीं है। फिर C B T मेरी candidates who are shortlisted for second stage C B T availing the reservation benefits of O B C S C S T E W S shall continue to be considered only against O B C फलाना फलाना जो कैटेगरी है वो आगे भी प्रोसेस में यही। ये क्यों, ये तो बेवकूफ़ बनाना हुआ ना, सीट को खाली रखने के लिए या कंपटीशन को बढ़ाने के लिए खास कैटेगरी में ऐसा हो गया। अब बताइए दोस्तों कि यहाँ पर किसको घाटा है। और ये थर्टीन पॉइंट है सो, और आगे भी इन्होंने बताया है कि थर्टीन पॉइंट टू में क्या दिए हुए हैं कि अलग अलग एग्जामिनेशन होगा। नो डाउट यहाँ दिया हुआ है, ये गलत नहीं है, ये दिया हुआ है। यहाँ पर दिया हुआ है कि separate second stage CBT will be taken as per the seven फलाना फलाना लेवल टू के लिए, level three four five six graded जितनी है डिफिकल्टी लेवल का होगा, ठीक है। All post falling within the same level C P C have same common examination होगा। If the candidates are eligible for more than one level जो होगा, ठीक है, पोस्ट और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के आधार पर they shall have given the common examination first CBT corresponding the second CBT of seven level फलाना फलाना। कहाँ इस तरीके से कुछ भी दिया हुआ है विशेष, ये ना बेवकूफ़ बनाने का एक तरीका है। यहाँ पर भी देखिए शॉर्ट लिस्टिंग के बारे में दिया हुआ है। Short listing of candidates for the second stage CBT shall be based on the normalise marks obtained by them in first stage CBT and the option of various post exercise by them keeping in view the educational qualification of the candidate फलाना चिलाना। The, the, the total number of candidates to be shortlisted shall be 20 times, ठीक है, the community wise vacancies post notified फलाना चिलाना। अब बताइए ये दिया हुआ है कि 20 टाइम्स आएगा, तो ये इस तरीके से पूरा स्पष्ट नहीं, स्पष्टीकरण इसमें कहीं से है ही नहीं कि हाँ हाँ अलग अलग पोस्ट के लिए अलग कट ऑफ निकालेंगे, अलग अलग शॉर्ट लिस्ट करेंगे, एक ही कैंडिडेट्स को हम 7 बार रिजल्ट देंगे या फिर 10 बार रिजल्ट देंगे। एक तरीके से देखिए तो हर एक लेवल में एग्जाम पोस्ट है, हर एक लेवल में 2-3 पोस्ट है। इस तरीके से देखा जाए तो पंद्रह दस पंद्रह तरह का पोस्ट हो गया, 10-15 तरह के लिए है सो कोई एक कैंडिडेट से अवेलेबल हो जाएगा और कोई है सो एक पोस्ट के लिए भी नहीं होगा। ये सरासर नाइंसाफ़ी है। और मैं बता दूं यहाँ पर आरआरबी ने पूर्णतः है सो लोगों को बेवकूफ़ बनाया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नीति ये है ना कि मोदी सरकार है सो आगे महाप्रयोग करने वाली है सीईटी एग्जामिनेशन को लेकर के, समझे, तो पहले से ही बैकग्राउंड बना रही है, चेक कर रहे हैं कि आगे क्या होगा। अब कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट करने जा रही है, उसी के लिए ऐसा किया जा रहा है पहले से ही। यहाँ पर मेरा कहना है दोस्तों, आप लिए हो, आपने निकाला है सो अगर टेन प्लस टू वाला जो पोस्ट है, जो टी टी सी सी जो का एग्जामिनेशन है, उसका पोस्ट निकालता है, क्या ग्रेजुएट वाले स्टूडेंट उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होते? क्या वो फॉर्म नहीं भरते हैं? आजकल आप बताइए, आजकल भारतवर्ष में कोई भी वैकेंसी निकलती है, चाहे ten plus two S S C हो, चाहे जो, क्या ग्रेजुएट लेवल स्टूडेंट्स उस पोस्ट को नहीं फिलअप करते हैं? वो भी भरते हैं, वो भी कंपटीशन देते हैं। तो मेरा कहना है कि टोटल अभी यहाँ पर पैंतीस हज़ार जो वैकेंसीज है, ठीक है, तो भैया आप इसमें नौटंकी किस बात का कर रहे हैं? पैंतीस हज़ार में सब लोग क्वालिफाई किया है, एक सिंगल है सो कटअप बनाइए ना। यू आर का कटअप एक सिंगल होना चाहिए, ओबीसी का अलग होना चाहिए, एससी का अलग होना चाहिए, एसटी का अलग होना चाहिए, ईडब्ल्यूएस का अलग, सबका अलग अलग कटअप बनाइए, ठीक है। कटअप वाइज तो कटअप तो निकलना ही चाहिए हर एक कैटेगरी का, लेकिन इस पैंतीस हज़ार का सेवन टाइम्स होना चाहिए ना, सॉरी ट्वेंटी टाइम्स होना चाहिए ना। पोस्ट वाइज कैटेगराइजेशन तो फाइनल में होता है, ऐसा तो कहीं से नहीं लिखा है कि हाँ हम प्री में ही हैं सो पोस्ट वाइज क्या कर देंगे क्लेरिफिकेशन, ऐसा कुछ भी कहीं दिखा ही नहीं है।
कि अभी हमें सब मेरिट बना देंगे एकदम से। तो यहाँ पर तो मान लीजिए कि एक स्टूडेंट चार जगह क्वालिफाई करेगा, चार लेवल में एग्जाम देगा, लेकिन फाइनली ज्वाइन करेगा एक ही पोस्ट पे। हाँ, तो इस तरीके से तीन सीट तो यहाँ पर खाली रह गए, वैकेंट हो जाएंगे तीन सीट। अब बताइए, ये कहीं से है सो जस्टिफिएबल नहीं है और इसका प्रोटेस्ट ट्विटर पे बड़े पैमाने पे होना चाहिए फ्रेंड्स, और आप लोग बड़े पैमाने पे कीजिए और थोड़ा ढंग से कीजिए, क्योंकि इसलिए कि बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, अभी है सो फाइव मिलियन से ऊपर है सो चला गया था, फाइव मिलियन से ऊपर है सो चला गया था, ट्वीट चला गया था। पता नहीं कि भारत सरकार भी इसमें लगी हुई है कि ट्वीट्स की संख्या घटती जा रही है, यानी डिलीट किया जा रहा है ट्वीट्स को। अब पता नहीं क्या है नहीं है, क्योंकि टॉप ट्रेंडिंग में पहले दिख रहा था, अभी तो टॉप ट्रेंडिंग में भी नहीं दिख रहा है। लेकिन बहुत सारे जो फ्रेंड्स ऐसे हैं गलत गलत ट्वीट्स कर रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दिखा देता हूँ। जैसे देखिए ये सभी लोग ट्वीट किए हैं, ये सब मैंने ट्विटर से निकाला है अभी जस्ट। देखिए ट्वीट, ट्वीट तो सभी लोगों ने किया है। देखिए R R B N T P C, देखिए इनका हैशटैग ही गलत है। फिर देखिए इनका भी हैशटैग सेम गलत है, देख रहे हैं सबका, देखिए सबका हैशटैग गलत है। तो आपके इस ट्वीट करने से कोई फ़ायदा ही नहीं होगा, कोई सपोर्ट ही नहीं मिल पाएगा। आप हैशटैग गलत रखोगे तो मैं एक नहीं मैं हज़ारों दिखा सकता हूँ। देखिए सभी के साथ वही दिखते हैं, सबों ने है सो ये देखिए स्पेस दे, दे रखा है यहाँ पर, ये गलत हो गया। सीधी बात है, जब आपका ट्वीट सही होगा तो इस तरीके से ग्रीन हो जाएगा, देख रहे हैं। तो देख रहे हैं ये सेम भी यहाँ पर भी इन्होंने गलती किया है, यानी सीधा आ जाए वहाँ पर। जब आप R R B N T P C लिखते हो, अगर आ जाता है वहाँ पर सर्च बार में, उसको सिलेक्ट नहीं करना है फ्रेंड्स, आप खुद से लिखिए, तब जा कर के है सो इसको है सो ट्वीट कीजिए। जैसे फिर देखिए मैं एक नहीं दो नहीं कितना सारा मैंने देख, देखा है कि सब लोग गलत गलत ट्वीट कर रहे हैं, गलत गलत ट्वीट कर रहे हैं, ठीक है। इस तरीके से ट्वीट कीजिए। हाँ, भले ही आपने पी एम ओ इंडिया लिया है, रेल रेलवे अश्विनी वैष्णव, इन सबों को है सो ऐड किया है, ये इस तरीके से करके करना है, लेकिन ये गलत है। इस तरीके से कीजिएगा तो फिर इस ट्वीटिंग ट्वीट करने से कोई फ़ायदा ही नहीं होगा। आपको ये सर्च बार में ऐसे नहीं लिखना है। देखिए ये सर्च ही सर्चिंग ही गलत आ रहा है, हो सकता है ये सर्चिंग गलत सर्चिंग है तो कुछ लोग गलत सर्च कर दिए होंगे, या हो सकता है बोर्ड ऐसा कर रही होगी। तो इस बात पे ध्यान देना है कि जो लिखना है वो ढंग से लिखना है और सही लिखना है। R R B N T P C होता है नो डाउट, जैसे मैं दिखा दे तो दोस्तों इस पे लिखना है hashtag R R B N T P C underscore one student underscore one result, क्योंकि इसमें कहीं से भी स्पेस नहीं होगा, याद रखिएगा। और एक दूसरा जो हैशटैग है, दूसरा है हैशटैग रेलवे, रेलवे में आर कैपिटल होगा सिर्फ, मिनिस्टर, मिनिस्टर में एम कैपिटल होगा, कहीं स्पेस नहीं है। फिर उसके बाद अंडर स्कोर है उसके हेल्प में एच कैपिटल होगा और अस में यू कैपिटल होगा। तो इस तरीके से इसी दो ट्वीट्स को हम लोगों को आगे बढ़ाना है और इसको टॉप में ले जाना है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड में। तो ये करना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स आप लोग, क्योंकि आप लोग बहुत गलत गलत ट्वीट कर रहे हैं। और होप सो कि रेलवे मिनिस्टर को सुनना चाहिए इस बातों को और रिज़ल्ट को रिवाइज़ किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग ही समर्थन नहीं करेंगे तो रिवीजन ऑफ रिजल्ट कैसे संभव है। इसलिए आप लोग का समर्थन अति आवश्यक है। आप सब लोग मिल करके ट्वीट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए दोस्तों fifty percent, forty five percent, fifty percent student exam दिए हैं, सवा करोड़ स्टूडेंट थे। अब उसमें से मान लीजिए कि अगर है सो इसमें से हम बोल रहे हैं पचास साठ लाख ही स्टूडेंट एग्जाम दिए हो, तो साठ लाख अगर स्टूडेंट दिए हैं, इसमें से मान लीजिए मात्र तीन लाख का रिजल्ट है, बाद बाकी कहाँ है, फिफ्टी सेवन लाख कहाँ है, फिफ्टी फाइव लाख कहाँ कहाँ गया है, यानी पचास लाख का तो रिजल्ट ही नहीं है ना। तो पचास लाख का रिजल्ट नहीं है तो आप पचास लाख है दोस्तों, अगर आप करेंगे तो ट्विटर अकाउंट जो है सो ट्विटर ख़त्म हो जाएगा, बम बोल जाएगा। इसलिए आप लोग ट्वीट कीजिए, जितना बार हो रीट्वीट करते रहिए। बस रीट्वीट करने के लिए करना क्या है, बस कुछ नहीं, बस इस बटन पे क्लिक कर देना है, रीट्वीट हो जाएगा आपका, ठीक। लेकिन हाँ, ये देखिएगा रीट्वीट उसी को कीजिएगा जिनका कि ये सही दिया गया हो हैशटैग। ये हैशटैग गलत है, मैंने बहुतों लोग को मैंने बताया भी कि आप लोग हैशटैग गलत दे रहे हैं, तो इसको सुधारिए और इस तरीके से करते रहिए। ये दोस्तों आंदोलन एक दिन में ख़त्म नहीं होगा, दो दिन में ख़त्म नहीं होगा, हो सकता है चार दिन हफ्ते भी लग जाए, लेकिन अगर आप डटे रहेंगे तभी जाके, क्योंकि देख सकते हैं दोस्तों किसी ने कुछ नहीं कहा, किसी ने कुछ नहीं बोला, लेकिन रेलवे अपना क्लेरिफिकेशन देती जा रही है, क्योंकि ये ट्विटर ट्रेंड को देख करके वो भी घबरा गई है। इसलिए अगर आप लोग समर्थन में रहेंगे, अगर आप लोग ऐसे जोश बना करके रखेंगे तो नो डाउट रेलवे को झुकना ही पड़ेगा और रिवाइज़ करना ही पड़ेगा। क्योंकि ए एल पी टेक्नीशियन में सेम टाइम से एडवर्टाइजमेंट है, क्या उसमें पोस्ट नहीं होता है? उसमें भी पोस्ट वाइज है सब अपना करना चाहिए। भाई सबसे बढ़िया है, तुम ठीक है, तुमको लेना ही है एग्ज़ाम तो लो, कोई दिक्कत नहीं है। कहाँ बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम नहीं लो, एग्ज़ाम लो, लेकिन हाँ सबके लिए है सो कॉमन एग्ज़ाम लो। सीधी बात है, सबसे बड़ा उपाय तो यही है कि आपने पैंतीस हज़ार पोस्ट पे बहाली निकाली है तो पैंतीस हज़ार का ट्वेंटी गुना मल्टीपल करके निकाल दो, जितना सात हज़ार होता है तो सात हज़ार, सात लाख रिजल्ट दो, ठीक है, सात लाख रिजल्ट दोगे और उसके बाद है सो अब जितने सात लाख स्टूडेंट हुए, आप लेवल वाइज बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम लेंगे, ठीक है, लेवल टू है, लेवल थ्री है, लेवल फोर भी है, लेवल फाइव है, लेवल सिक्स है, लेकिन हो सकता है थ्री फोर को एक साथ ले आप। तो ये इस तरीके से टोटल लेवल है, चार लेवल में एग्ज़ाम है। सात लाख स्टूडेंट को क्वालिफाई कीजिए ना, और सात लाख का है सभी सभी स्टूडेंट जो है जो सात लाख क्वालिफाई करेंगे, ठीक है, ग्रेजुएट लेवल वाले जितने भी है, ठीक है, तो वो ग्रेजुएट लेवल वाले सारे पोस्ट का एग्जाम देंगे, सीधी बात है।
और जो इंटरमीडिएट वाले हैं सिर्फ वो जाएंगे, वो जाएंगे सिर्फ इंटरमीडिएट वाले एग्जाम देने के लिए। चूँकि इसलिए भाई इंटरमीडिएट वाले आप लोग को डरना नहीं है, इसलिए कि अगर ये वैकेंसी अलग से भी दस हज़ार की निकाली जाती, ठीक है, तो इस दस हज़ार में जितने भी ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं वो सब भी भाग लेते ही लेते हैं। ऐसा नहीं है कि वो भाग नहीं लेते, वो एग्ज़ाम नहीं देते टीटी का, टी सी सी का। तो इसलिए इसमें डरने वाली बात नहीं है किसी तरीके से। हाँ ये है, अगर कट ऑफ, अगर, अगर ये सब चीज़ सही रहा तो अगर, अगर कट ऑफ घटती है तो नो डाउट जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स है उसको भी फ़ायदा मिलेगा, जो कि मान लीजिए जो अपने कैटेगरी से कोई बहुत पास कर गए हैं, ठीक है, बहुत का कैटेगरी में ही रिजल्ट है, ठीक है, किसी जनरल के पोस्ट पे भी नहीं गए तो वो भी जनरल में आ जाएंगे, वो भी कैटेगरी में आ जाएंगे। और जो स्टूडेंट मान लिए कि इंटरमीडिएट वाले में भी नहीं पास कर पाए हैं, जिनका अट्ठासी नंबर है, पचासी नंबर है, ठीक है, नवासी नंबर है, फिर भी तिरासी नंबर है, ये क्वालिफाई अगर नहीं कर पाए हैं, मान लिए कि अगर किसी मतलब लेवल टू लेवल थ्री में, चूँकि लेवल टू और थ्री में तो पोस्ट की संख्या कम थी और वहाँ पर उसी को अकॉर्डिंग है सो कटअप बना दिया गया। तो इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें एडवांटेज तो सबको मिला है, जिसका इजी सेक्शन पकड़ा गया है, शिफ्ट पकड़ा गया है, उसका मार्क्स काफ़ी बढ़ गया है। जो सत्तर बहत्तर ला रहे थे, निगेटिव कम था, उनका मार्क्स सीधा नाइन्टी नाइन्टी थ्री चला गया है। तो ऐसे में मान लीजिए जो क्वालिफाई यहाँ नहीं कर रहे हैं जो इंटरमीडिएट वाले, वो भी है सो मतलब है सो जब ये मार्क्स स्लैश होगा तो सब सिलेक्शन में आ जाएंगे जो डिसलेक्ट हुए हैं अभी। तो इसलिए ट्विटर ही एक सहारा है, क्योंकि आरआरबी क्लेरिफिकेशन दे रही है, वो इस मूड में नहीं है इसको सुधार करने के, लेकिन हम आप मिल करके ही अगर आप चाहेंगे, अगर लगातार है सो प्रयास किया जाए तो ये उसको झुकना ही पड़ेगा, इसमें सुधार करना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो आरआरबी ने जो क्लेरिफिकेशन दी है उसके रिगार्डिंग आपका क्या है सो मतलब पॉइंट है, इस अपने पॉइंट को कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिएगा कि आपका क्या मत है, क्या आरआरबी ने सही नोटिफिकेशन में, में दिया है या उसके आधार पर सही है सो अभी है सो Clarification दे रही है, आपको, आपको क्या लगता है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।